तो आगे बात करते हैं ग्रैविटेशन के बारे में सेंट्रीपिटल फोर्स इस लेक्चर के अंदर हम बात करेंगे सेंट्रीपिटल फोर्स के बारे में ग्रैविटी के बारे में अब तक हमने बात करी थी ग्रैविटेशनल फोर्स चैप्टर चाल रहा है ग्रैविटीशन अब हम बात करेंगे सेंट्रीपिटल फॉर्स की यह सेंट्रीपिटल फॉर्स वो फॉर्स है देखो समझना बात को क्योंकि यह बहुत ही इंपॉर्टेंट फॉर्स है मैं बात करूं नाइन्थ की मैं बात करूँ 11th की तो ये बहुत ही important है ठीक है तो centripetal force क्या होता है basically centripetal force वो force जो center से होती हो कैसे suppose करो suppose करो ये हमारा earth है ठीक है ये हमारा earth है यहां पर हमारा moon है अब हमें पता है कि moon हमारा हमारा चक्कर लगाता है earth का चकर लगाता है rotate करता है earth के around अब वो rotate कैसे करता है सबसे बड़ी चीज़ यहां पर आती है कि ये जो moon है moon के पास inertia होगा क्यों क्यों कि ये एक object है अपने आपने मैं यागर बंदा एक्दम सी अलरेशन देता है तो पीछे की तरफ तरफ बैंड हो जाता है क्यों क्योंकि वो अपनी ओरिजनल पोजिशन पे रहना जाता है लेकिन बाइप के चाहरो रहा जाता है जिसकी वैज है से व लिक्तने तरफ हुजाता है क्यों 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 मोशन में रहना चाहता है ठीक है यहां पर और एक मैंने बताया था डायरेक्शन वाला यहां पर डायरेक्शन वाला concept लगना चाहिए था direction वाला concept क्या था कि अगर कोई एक object direction में move कर रहा है तो ये अपने आप से ऐसे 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 नहीं हो सकता इसको सीधा ही जाना पड़ेगा इसको सीधा ही जाना पड़ेगा इसका मतलब यहां बलवी वही concept लगेगा क्या मून कैसे जाएगा सीधा जाएगा यहां पर यह जो मून है ऐसे जाएगा यानि कि suppose करो यह मून जाना कैसे चाहता है ऐसे लेकिन किसी वजह से इस तरफ बैंड हो जाता है अब वो क्या होता है that is called the centripetal force अब यह क्या करता है कुछ ना कुछ ऐसे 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 बैंड हो जाता है वो क्यों होता है विसी पर अब उसके बारे में हम बात करते हैं ठीक है ना suppose करो यहां पर ही हमारा मून रखा हुआ है अर्थ के comparison में मून तो इतना ही होता है ना चलो यहां पर हमारा मून रखा हुआ है अब होगा क्या, देखो, यहाँ पर, अब होगा क्या, यह जाना तो सीधा चाहता है, लेकिन यह किसी ना किसी वज़ा से इधर को मोड़ जाता है, होता क्या है, यहाँ पर force अपलाई होता है, कैसा force, centripetal force, centripetal, क्या है, centripetal force, centri, centri का मतलब होता है, center की तरफ, एक होता है centripetal, एक होता है centripetal, एक होता है centripetal, centripetal का मतलब होता है, center की तरफ और centrifugal का मतलब होता है सेंक्रस से दूर जानि कि suppose करो centrifugal है तो यह ऐसे अगरेगा और तो यह ऐसे वाउव करेगा değişाने हुआ fais अब देखना है अब देखने हुआ पर क्या हो गए हाँ पर हुआ यह मून है कि कैसे करना क्याक्या है अवा ऐसा यूआ बिल्कुल इसे क्यों कि इसके पास नर्शी आ है अगर यज़िए एक डिर्रेक्शन में जा रहा है तो इसके डिर्रेक्शन पर को स्विछ सेंत्रिपरीकृत यल?. लगता है सेंटर की तरफ लगता है क्या यह लगा सेंटर की तरफ पूरी तरह से तो यह अंदर की तरफ ऐसे नहीं खीच लेता करता क्या है यहां पर यह अब यह अब यह अब आगया अब ये इधर जाना चाहता है पिस तरफ जाएगा लेकिन फेर से यह जो फूर्ड है वो पर किस पे मूं पे जैसे यह परपेंडिकूलर फिर से अप्लाई हुई फिर से अपनी डिरेक्शन बदलेगा अब सपोस करो यह यहां आने के बाद फिर से यह लगी परपेंडिकूलर फोर्स और यह लगी सेंटर की तरफ होगा ना अब ये center की तरफ perpendicularly apply हुई होने से क्या हुआ कि इसने इसकी direction में थोड़ा change ले आया जाना तो ये ऐसे चाता था लेकिन अब जा कैसे रहे थोड़ा सा तेल्टो के फिर से अभी यहाँ गया अभी कैसे जाना चाता है ऐसे जाएगा यहाँ पर फिर से perpendicular force लगती है और ऐसे ही यहाँ पर ये center force लगती है फिर से ये थोड़ा टेल्टो हो जाता है देख लो circular motion धीरे धीरे बनता जा रहा है और ऐसे ही पूरा का पूरा circular motion create हो जाता है यानि कि यहाँ पे भी आएगा यहाँ पे भी आएगा और यहाँ पर भी आएगा तो भी perpendicularly force अप्लाइब होगी हर तरफ से कैसे पर्य पेंडिकुलर्ली अप्लाइब होगी जिसकी वज़ा से क्या होगा यसे center की तरफ जाना तो चाता है लेकिन पूरी तरह से यह force center की तरफ उसे नहीं भेज कर उसकी थोड़ी सी direction में change ले आता है जिसकी वज़ा से वो circular motion में आ जाता है इसका सबसे अच्छा example देखो एक काम करना एक रोप लेना रोप मतलब छोटा सा एक धागा लेना उसके साथ पत्थर को बांदना और ऐसे उसे रोटेट करना तुम रोटेट करोगे तो तुम अगर देखोगे तो उसका जो force होगा वो center की तरफ आएगा वो आना center की तरफ चा is called neutron ring experiment उसके बारे में इतना नहीं पढ़ना centripetal force समझाया centripetal force वो force जो center की तरफ अप्लाए हो centripetal force is the force which is applied towards the center यह समझाया कैसे center की तरफ अप्लाए होगा अभी मैंने बताया कैसे हर तरफ से perpendicularly होगा ना यानि की towards the center perpendicularly इसे थोड़ा और डीटेल में जाके पढ़ना पड़ेगा लेकिन अभी के लिए सिर्फ इतना जान लो क्या करता है center आप्लाए होता है center की तरफ अप्लाए होता है और कैसे अप्लाए होता है ठीक है कोई भी टो ड्रेवी टेशन या ग्रेवीटेशन फोर्श और ग्रैविटी दोनों में difference तो है चीक हैना gravity क्या होता है एक्जामपल की बास करते हैं शुरू से एक्जामपल लेके चलते हैं देखो यहां पर gravity का मतलब मैं मैं स्मॉल जी समझा रहा हूं ग्राविटी तो इसको स्मॉल जी के बेस पर समझना हूँ एक यूनिबर्सल ग्रेटेशनल कॉंस्टन उसकी वैलू को भी चैंज नहीं हो तो इसकी वैली कितनी है 6.67810 बाव माइनस 11 न्यूटन मीटर स्कॉर पर केजी स्कॉर एक्जाम्पल की बात कर लेते हैं सबोस्ज देखो सबसे पहली चीज ग्रैrettii हर एक ऑबज Què की अपनी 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 ग्रैटी होगी डिपेंडिंग उसके पास कितना मास है उसका इसके अपनी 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 डिज रमव जेते हैं adyeaires suppose करो ये है earth suppose करो ये है जादे अच्छा बन लिए तो जैखो moon ये है, earth ये है इसका जो radius होगा radius कुछ होगा इसका है ना और इसका radius कुछ होगा इसका radius होता है 6.4 into 10 to the power 6 meters ठीक है ना क्योंकि हम SI में calculate करना इसमें meter में लिया, otherwise kilometer में भी ले सकते है इसका radius कुछ होगा लेकिन इससे तो कम ही होगा इसका मतलब इसका radius कम बड़ इसका mass भी तो बहुत कम होगा होगा ना, तो इसकी वजह से इसका force of attraction है वो कम होगा इसके मताबिए तो अभी हम अर्थ की बात कर लेते हैं तो अभी तो इससे भूल जाओ, example की बात करते हैं suppose करो यहाँ पर एक man खड़ा है इसका नाम है चंगू चंगू छोड़ो मिन्टू अब यह मिन्टू क्या करता है यह कितने force के साथ attract हो रहा है अर्थ की तरफ हमें यह निकाल रहा है देखो दो object समझ लो एक तो अर्थ हो गया पूरा और एक यह मिन्टू हो गया है ना तो एक तो force of मिन्टू आ जाएगा एक force of अर्थ आ जाएगा और इस दोनों को अगर मुझे बताना है तो बश्वोर्स ओफ ग्रेविटेशन से बता सकता हूँ जो मैंने last class में बताया था उसमें क्या था last lecture के अंदर GM GM1 M2 upon D square था ना यह D square क्या है distance चलो distance देख लेते हैं इसका Central लिया Central force है gravitation Central force है यहां से लेके आदक का मैंने distance ना पा देखो अब यह distance in comparison to इसके center सपोस करो इसका center यहां कहीं है तो यह जो distance है इस distance से बहुत कर है इसलिए हम इसका center negligible माल लेते हैं तो हम इसे direct earth के surface से लेके चलते हैं ठीक है ना At the surface of earth मिन्टू is standing on surface of earth तो हमें मिन्टू का center लेने की ज़रूरत नहीं है ठीक है हमें सिर्फ earth का center चाहिए earth का center क्या होता है मतलब यहां से लेके यहां तक का radius कितना हो गया इसका बताया अभी मैंने 6.4 into 10 to the power 6 meters और अगर मैं बात करूँ earth के mass की mass of earth यह सारी याद रखने वाली चीज़े हैं mass of earth होता है 6 into 10 to the power 24 kg बहुत ही ज़्यादा in comparison to mint 2 देखो अब बात करते हैं fg g m1 mint 2 mm mint 2 upon d square क्या हमें m1 की value पता है m1 क्या है कुछ भी ले सकते हो m1 तुम इसे भी ले सकते हो m1 तुम इसे भी ले सकते हो बात सेम ही है मैंने m1 इसे ले लिया है earth को earth का m1 हमें पता है यह रा d square distance इसका square कर देंगे यह हो जाएगा g की value हमें पता है कितनी होती है 6 g is equal to 6.67 into 10 to the power minus 11 पता है ना मैं अब suppose करो कि यह जो पूरी value है थोड़ा सा गौर देना इस पे क्या कि यह जो पूरी value है mintoo को छोड़ दो g m1 upon d square जो value है क्या वो earth के उपर same रहीगी ध्याम देना इस बात को क्या अगर इहां पर mintoo की बजाए चंगू आ जाए कुछ कोई भी आ जाए anything कोई कार आ जाए क्या उसके लिए यह जो value है क्या वो same रहेगी बिल्कुल same रहेगी क्या उसका mass change कर देगी नहीं करेगी क्या उसका distance change कर देगी नहीं करेगी क्योंकि हमने object का center नहीं मानी हमने surface of earth तक इसका radius measure कर लिया है तो हमें इसका center लेने की ज़रूत नहीं है क्योंकि इसका center negligible सपोस करो यह बंदा है यहां पर इसका center यहां से यहां तक उपा तो in comparison to this यह center बहुत जादा कम है यह distance बहुत कम है तो इस distance सपोस करो कि यह 24 है तो यह point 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 26 है तो क्या हम इसे लेने की ज़रूत है क्यों हम अपनी calculations को मुश्किल करें है ना तो इस चीज को लेने की ज़रूत नहीं है सिर्फ हम यहां से यहां तक क्या लेंगे radius लेंगे और radius of earth हमेशा same रहेगा radius mass of earth हमेशा same रहेगा हमें पता है mass हमारा change नहीं हो सकता और इस लिए बोल रहा हूं ताकि आपको याद हो जाए यह चीज अब देखना इस चीज को क्या यह चीज constant रहेगी अर्थ के लिए constant for earth होगा न ऐसा अर्थ के लिए लेकिन other planets के लिए उसके लिए अपना M1 होगा उसके लिए अपना mass होगा यानि कि moon का अपना mass moon का अपना radius है ना तो उसके लिए यह value change है कि लेकिन earth के लिए value same रही तो हमें तो निकालना ही नहीं है हमें तो earth का निकालना है सिर्फ हमें तो gravity निकालना है कि earth कितनी gravitational force के साथ उसे खीचता है कि इसी भी object को है ना तो इस चीज को हमने क्या मान लिया इस चीज को हमने मान लिया जी और अगर इस सब की value मैं एक पूट कर दूँ 6.67 into 10 to the power minus 11 into 6 into 10 to the power 24 upon 6.4 into 10 to the power 6 का whole square अगर इस चीज को मैं solve करूं तो मेरे पास approximately value कितनी आती है 9.8 यह बात को बहुत ध्यान से समझ लो यह जो 9.8 आया है यह बहुत ही अच्छा concept है बहुत ही interesting है हर जगा यूज होने वाल है अब यह यह चीज जो value आई है यह किस से आई है gm1 upon d square that is all constant for earth तो यह अर्थ का क्या आगया gravitational force यानि कि इतनी gravity के साथ वह अपनी तरफ उसे खीच लेगा यानि कि यह जो है min 2 अर्थ की तरफ कितनी force है खीचेगा 9.8 अब unit की बात कर लेते हैं gravitation force की अच्छा इस gravity को acceleration due to gravity भी कहा जाता है अब acceleration due to gravity क्यों कहा जाता है क्या इससे body accelerate हो जाती है कि देखो suppose करो किसी एक object को तुम हवा से हवा में से नीचे छोड़ते हो तो क्या होगा वह नीचे आएगी बहुत तेजी से नीचे आएगी accelerate होती नीचे आएगी वह भी छोड़ते चलो तुम मुझे तुम बताओ सबसे असान तरीके से मैं इसकी इसका मतलब समझाने की कोशिश करना हूँ इसकी unit निकाल रहे हैं यहाँ पर कैसे निकालेंगे फोर्स का फोर्मला मास इंटू एक्सेलरेशन है ना अगर मैं बात करूँ यह FG FG is also a force चलो क्या यह force और यह force मैं इक्वल रख सकता हूँ ना है ना क्योंकि यह मैंने जी निकाल दिया है F is equal to MA and FG is equal to GM MM क्या है यह मिंटू गा मास है ना यहाँ पर भी मास है यहाँ पर भी force है यहाँ पर भी acceleration acceleration यह acceleration तो यह भी acceleration पर यह किसकी वज़ा से हो रहा है gravitational force की वज़ा से इसलिए acceleration due to gravity और इसी के कारण जो acceleration की unit होती है क्या होती है meter per second square वही हो जाती है किसकी इस यह gravity acceleration due to gravity की इसकी भी क्या हो जाएगी meter per second square यहाँ पर हमारे पास क्या value आ गई है acceleration due to gravity हमें clear हो गया है एक बार फिर से देख लेते हैं क्या हमने क्या क्या अर्थ लिया अर्थ के ऊपर एक object लिया कोई भी एक object लिया suppose करो window मैंने ले लिया अब चलो car ले ले लिए car मैंने रखी इसके उपर ठीक है अब car का कुछ ना कुछ mass है मैंने लिग दिया m c ठीक है mass of car ठीक है ना यहां से लेकर यहां तक का distance क्या car के लिए change हुआ mass इसका अर्थ का mass क्या change हुआ car के लिए नहीं हुआ अर्थ का mass change नहीं हुआ यानि की सेम भई चीज सेम भई चीज सेम भई चीज g की value पुट करी 9.8 9.8 into mass of car जो भी 1000 जो भी है कितना आ गया 9.8 meter per second square यह आ गया हमारे पास क्या देखो नहीं sorry meter per second square नहीं आए गये force की ऐसा unit Newton Newton आ गया 980 Newton अब हम थोड़ा और आगी चलते है centripetal force हो गया acceleration due to gravity हो गया अब इसी से related हम बात करने वाले है weight की देखो weight एक बहुत interesting topic है और mass और weight तो कुछ जादरी क्यों क्योंकि mass और weight कई लोग कह देते हैं कि भाई save होता है तो पहले तो मैं यह clear कर दूँ कि mass और weight कभी same नहीं होता है mass क्या होता है सबसे पहले mass की बात कर लेते हैं what is mass the quantity of matter present inside the body matter क्या होता है atoms जब हम बात करेंगे chemistry के अंदर तब हम देख लेंगे से अभी समझो कि जो matter present होता है जो तुम खाना खाते हो उसके अंदर matter present होता है वो तुमारे stomach के अंदर जाता है उसकी वज़ा से जो matter तुम्हारे अंदर आ जाता है that is called mass तो the quantity quantity of matter present inside the body the body is called mass यानि कि mass क्या हुआ quantity of matter कितना matter तुम्हारे अंदर present है कितना समान तुम्हारे अंदर रखा हुआ suppose example की बात करते है suppose करो यह duster है duster के उपर मैंने marker रख दिया तो duster का mass और plus में marker का mass marker का matter duster का matter मिला के इसका पूरा क्या बन जाएगा mass बन जाएगा अब हम बात कर लेते हैं weight की थोड़ा mass clear हुआ होगा weight की बात करते हैं अगर mass clear नहीं हो weight से हो जाएगा क्या है weight देखो weight क्या होता है mass of a person या mass of an object किसी भी object का कोई mass under the influence of gravity क्या बोला मैंने किसी भी object का mass under the influence of gravity है ना यानि कि कितनी उस पे gravitational force लग रही है और क्या उसका mass है अगर इतना हमें पता चल जाए तो हम weight निगाल सकते हैं तो हम इसे सीधा सीधा कह सकते हैं w is equal to mass under the influence of gravity gravity यानि कि small g into g है ना तो g into mg यह हो जाता है हमारे पास weight का formula इसके अदावा g की value पुट करो क्या निकाली थी हमने g की value अभी अभी अच्छा अब इसकी unit निकालनी है क्या होगी unit जो force की unit होगी वही इसकी unit होगी इसका मतलब si unit of weight भाई kg मतलब लिखा ना weight क्या होगी Newton है ना एक चीज मैं आप एक छोटी सी बात बताने वाला हूं Newton capital में अगर लिखना है तो capital N लिखो मतलब एक symbol में लिखना है तो capital M लिखो बट अगर तुम्हें पूरा लिखना है ना तो उसे small करके लिखा करो Newton अगर तुम इस word को capital कर दोगे ना तो यह थोड़ा सा गलत हो जाएगा ठीक है चलो इतना समझ आगे SI unit क्या होती है weight की Newton मास की SI unit तो हम सबको बता है क्या होती है SI unit kg kg में ना पा जाता है मास कोई देखकत है इसके अंदर अच्छा अब हम बात करते हैं weight on different objects अर्थ के उपर हमारा weight क्या होगा इसको इससे multiply मैं कर दूँ है ना लेकिन moon के लिए क्या यह value हमारी होगी होगी क्या ना मैं 9.8 meter per second की meter per second square की अगर मैं बात करूं तो यह कहां के लिए है अर्थ के लिए लेकिन क्या यह consider होगा moon के लिए नहीं होगा क्यों क्योंकि उसके पास mass अपना different है उसके पास radius different है जी तो चलो same है लेकिन उसका mass तो different है radius भी different है जिसके कारण यह change होगा तो पूरी पूरी g की value change होगी अगर g change हो गया तो weight change हो जाएगा तो यह बोला जाता है कि जो g है moon के उबर मैं पूरा calculation करके नहीं दिखाऊंगा g का moon बर लेकिन moon का जो g होता है वो होता है 1 by 6 of the g acceleration due to gravity on moon अगर gravity अच्छा moon के उपर कोई object है सपोस करो एक खड़ा होय उसके उपर तो उसको moon है वो कितनी तेजी से कीजेगा 1 by 6 of gravitation सपोस करो यहां पर एक आदमी का mass weight है 60 kg सपोस करो उसका matter है 10 है 10 है उसका matter कितना mass कितना है 100 kg into gravity हम लगाएंगे कितना 9.8 यह अर्थ के उपर मैं बात कर रहा हूं weight on earth कितना आ जाएगा 98 आ जाएगा 98 न्यूटन और वहीं अगर मैं बात कर दो कि moon पे उसका कितना हो जाएगा तो जितना उसका weight होगा जितना उसका acceleration due to gravity earth पे होगा उसका 1 by 6 तो जाएगा moon पे ऐसे ही weight भी सेम चीज़ weight अगर 98 न्यूटन है या weight कुछ है तो उसका moon पे हो जाएगा 1 by 6 weight of earth ठीक है ना क्योंकि mass तो सेम रहेगा ना देखो w is directly proportional to mass w is directly proportional to gravitation ठीक है ना यहाँ पे mass constant रहेगा एक object particular object इसकी मैं बात करूं तो इसका mass रहेगा same कहाँ पर earth पे भी earth पे और moon डे भी ठीक है ना लेकिन gravity की value चेंज होती रहेगी gravity की value चेंज होगी मैं अभी बताया इन दोनों की वज़ा से gravity की value moon पे चेंज हो जाएगी और जैसे ही gravity की value चेंज होई तो कितनी होती है 1 by 6 अब अच्छा 1 by 6 तो जाती किसकी earth की है ना तो यहाँ पर यह directly proportional का sign कुछ दिखा रहा है अब तुम मेर को बताओ कि अगर यहाँ पर 1 by 6 decrease हो गया है तो यहाँ पर कितना होगा 1 by 6 की decrease होगा ना क्योंकि directly proportional है जितना इधर कम होगा उतना इधर भी कम होगा है ना इधर 2 से multiply करते हैं तो इधर से 2 multiply हो जाता obviously बात है तो 1 by 6 of the weight of earth moon का weight अब यहाँ से calculate कर लो weight of moon is equal to 1 by 6 of weight of earth यह हमारे पास एक formula आ गया इसको note कर लो क्या कि moon के उपर weight कितना हो जाएगा 1 by 6 of the weight of earth अर्थ का weight put करके देख लो 1 by 6 into 98 जो भी solve करोगे वो answer हो जाएगा moon पे अब यहां पर हमारा calculation वाला पार्ट खतम होता है अब हम बात करेंगे यहां पर mass और weight में difference क्या होता है mass और weight में difference के बाद बात करेंगे free body diagram की जो की बहुत ही important है और बहुत ही असान सी चीज़ है free body क्या है free fall basically free fall free fall छोड़ दिया मैंने free fall freely body उसके बारे में भी हम बात करेंगे फिर हम बात करेंगे थ्रस्ट और प्रेशर की और लास्ट में हम बात करेंगे जिए भी बात करेंगे निए थिर्णी प्रिंसिपल अरॉड प्रेंगे खरेंगे